हमें सुनने को आई है कि अगर यहां से अमन गुपता चेर्मेन बनते हैं तो छे भीगे धरती यहां सा आट भीगे धरती यूँआ हो के नाम करेंगे यहां से सुनने को आई है कर्वो से करेंगे यहां सुनना कर्वों कर दो कर दो दो कर दो कर दो पाव ये लगको तेया कि अरगाद। छिंदाद। अरपकन सें छिंदाद। प्रफिर प्रफिरी प्रफिरान करता है वंस प्रफिरान जैसरिराआव! मैं हमारे OBC मोच्चा के मनदे ऑर के मंदल डेरक्स मंन कि मंतरी जी करेंगे आइ जेजिक में भाठत मरफ handa पाटी को स्वरिष्ट नेता दूहर कि ए आज अज़ेंदर चीक पिछे वाई साथ मौझूद है जब्रेड़ा आप पहुचे हैं युवा सम्मेलन समारों यहां पर रखा गया था और यह कारेकरम चल भी रहा है वी जिपका आप क्या कहेंगे यहां पर पहुचे हैं लेकिए इस परकार के आयोजनपुने देशपर में में हो रहे हैं आज जब्रेड़े में विजानसभा में यह कारेक्रम हो रहा है एक बड़ा उत्साह हमारे कारेकरताओं में हैं हैं और इस कारेक्रम के निमेथ हम नीचे तक उनतिम छोर्ट पर बैठेवे वेकिति तक जहां यां योजनाओं का लाब पहुचे miejsce । यहां योजनाओं के उनकी जानकारी में लाया जाए जहां योजनाओं का लाब प्रचंड बहुमत से जीत कर मोधी जी देश के तीश्री बार प्रदान मंत्री बने ये निवेदन में कर रहे हैं पूरे देश पर में पहला राज्य उत्राखन बना चिनों ने पुसकर सिंग धामी के नेतब्त वाली सरकार ने कल विधान सबा में यूसीश्य को पास कराने का काम किया और ये पहला राज्य बना आने वाले समय में अन्य राज्य भी इसका मार्ग दर्सन लेते वे और अपने सब्सक्राइब में किसी भी राजनितिक दल को उचित नहीं है जिले के परमुक समा सेवी डॉक्टर अमन गुपता हमारे साथ मौजूद है आज यहां पर यूवा सम्मान सम्मेलन समारों यहां पर रखा गया था ओबी सी का कारेकरम चल रहा है भाज़बागा और मैं आपको बता दू अन्य को का रिये डॉक्टर अमन गुपता ने जब में आईजित किया गया और इसके तहत मैं यह कहना चाहूंगा कि आज हमारे बीच में पर देश के कतावर नेता सिर्मान मदन कोशी जी का भी आगमन हुआ पूरे कस्वे ने जोर सोर से उनका स्वागत किया और मंदिर के प्रांगन से सीचो की धर है और नंदावलबा की धर से अभी हम यूओ ने मंदिर के प्रांगन से यह प्रण लिया है कि हम भारते जंता पार्टी को आगामी चुनाओं में जिता करके बेजेंगे ऐसा सभी यूओ का प्रण है और मैं भी इस बात का विश्वास दिलाता हूं भारते जंता पार्टी को की जबरणा से अब की बा चेर्मेन बनते हैं तो छे भीगे धरती यासा आठ भीगे धरती यूओ के नाम करेंगे यूओ को आठ भीगे भूमिया कर वो मुझे हागादेक्स बनाते हैं वो पिछली गोसना में कर दी है यूओ के लिए स्टेडियम हो और यहाँ पर आगन बाड़ी के लिए केंदर का बावन का निर्मान हो और यहाँ पर परसुराम जी का मंदिर हो जीम नगर पंचात में उसको बाहन निकालने का काम हो तो हमने यूओ से बाचित करके क्योंकि मैं यूओ के बीच में रहता हूँ और यूओ को मैं आठ भीगे भूमी देने का वादा किया है और मैं उसको प्रतिमा का लेकर एक देशराज करलवाज जी को हां के लोगों ने क्या परमी दिया है उसको लेकर क्या करें देखिए इस बारे में मैं यह कहना चाहता हूँ जो मानने मुक्यमंत्र जी की गोसना है जहां पर मूर्ति स्तापित करने की बात है हम यूओ टीम और मैं भी खास अधर्ट मैं ग्याव देखिःए वेक गोण स्चाह Walk देशिक करेंगे जिए इसके बहुत हैх घ她 ऑघार चाहसकर थाëर्भाब का शॉ unin obrigs Ein चाहते हैं कारे करम आपने यहां पर रखा और यहां गाजे बाजे के साथ मदन कोशी का स्वागत वा उसको लेकर क्या कहेंगे देखिए यह तो जन्ता का प्यार है देखिए जब मैं अपनी यूवा टीम के साथ पूरे कस्वेवासी के साथ रात को बारा वजे भी खड़ा आप यहां पर मौजूद है और जो कारे करम चल रहे है धारती जिनता पार्टी को ऊवबी से मौड़्या के द्वारा तुरू जितके कारी करम हमारा यूवा समाद कारे करम रहा जिसमें भाई अमंजी जो हमारे बहुत अगरनी समाद सेवी है उनका विमें पूरा सयोग मिला कारेकरम में और हमारे मंडल अद्यक्षे भाई अजे सैनी जी जिनके नित्रुत में आज हम सब यहां पे एकठे हुए आपने भवे दिवे कारेकरम रखा जिसमें हमारे पूर प्रदेश अध्यक्ष और विदायक वर्तमान हरिद्वार अधड़ने मदनजी मुख्यती दीदी की रूप में पदारे थे ये सारे कारेकरम राश्टिन इस तर से पर देश भर में हो रहे हैं पाँचवा विधान सबाकरेकरम ता और बहुत अच्छा कारेकरम रहा इसमें युवाओ की जो समस्या है वो निकल किई है तो उनको सरकार के पास पास पुछाना एक मांध्यम हम लोग को बने के कोई के समस्या तो उसको सरकार तक मुझे हैं नारा है 400 पार का इस बार 400 पार बिलकुल इसमें कोई शक नहीं है कि हम 400 पार नहीं जाएंगे परदानमंत्री जी ने भी कल परसो लोकसभा में बोल दिया है कि भारतिय जंता पार्टी 370 और हमारा गटबंदन 400 पार डेफिनिटली जा रहा है औ और हम सबी महिनत करके उनको लोक सबार सब्सक्राइब 25 जैसे ही हम करेंगे जितनी इनकी लोग प्रिता देखी जा रही है जैसे कारे कर रहे हैं कि आपको भारते इंदा पार्टी इनकी तरफ देखेंगी टिकट इनका है यह भी सच्चा ही है जैसे कारे करम रहा है हमारे नगर के लोग ने बढ़ चलिया और मुझे लगता है कि या पर सिदह सिदह कहा गया है कि भारते इतना पार्टे कि साथ है और डॉक्टर अमन गुपता के साथ है अगर ऐसे ही कारिये ये करते रहे और युवाओं के लिए जो उन्होंने गोशना की है अगर वो पूल होता है मामला तो ये छाट भीगे जमीन अपनी दान करेंगे